दोस्तों, हम लोग सुनते हुए आते हैं कि पासवर्ड स्ट्रॉन्ग रखना चाहिए, अपनी सेंसिटिव information online शेयर नहीं करनी चाहिए। पर दोस्तों, क्या हम लोग इसका सच में ध्यान रखते हैं? तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग इसी बारे में बात करेंगे और मैं आपको बताऊंगा ऐसे पांच तरीके जिनको आप यूज़ करके अपनी ऑनलाइन प्राइवेसी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आपका या मेरा अकाउंट hack नहीं होगा या आपकी website hack नहीं होगी, इसकी गारंटी कोई नहीं दे सकता। जब याहू के अकाउंट hack हो सकते हैं, जब पेंटागन 18 साल का बच्चा hack कर सकता है, तो दोस्तों आपके और मेरे अकाउंट तो कुछ भी नहीं है उसके सामने। दोस्तों, तब आप क्या करेंगे जब आपकी प्राइवेट information, आपकी financial information सडनली किसी के साथ में कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, ऑनलाइन कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, शेयर होने लगे? आप इमेजिन करिए कि आपकी इमेजेस, आपके videos, आपकी financial information कुछ ऐसे लोग देख पा रहे हैं जिसकी आपको नॉलेज तक नहीं है। तो दोस्तों, ज़रा सोचिए कि कितना भयानक होगा ये सोचना कि आपके जो फ़ोन में information है वो कोई और एक्सेस कर पा रहा हो। हर तरीके का hack आपको ऑनलाइन अवेलेबल है। फेसबुक अकाउंट कैसे hack करें, व्हाट्सएप कैसे hack करें, तरह तरीके की चीज़ें अवेलेबल हैं कि उनको कैसे hack किया जाए। तो दोस्तों, चलिए देखते हैं कौन से ऐसे हैं पांच प्रैक्टिकल तरीके जिनसे कि आप, आप अपने प्राइवेसी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले यूनिक पासवर्ड और Username रखें। दोस्तों, मैं मानता हूँ ये चीज़ बहुत डिफ़िकल्ट है कि हम लोग हर रोज़ आजकल कोई ना कोई website या फिर ऐप पे अकाउंट क्रिएट करते हैं, तो ये काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है सबके लिए एक यूनिक Username और पासवर्ड बनाना। इस चीज़ को सेफ रखने के लिए बहुत सारी एप्लीकेशंस अवेलेबल हैं, बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल हैं। तो लास्ट वीडियो में मैंने बात की थी 1password के बारे में। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूँ कुछ ऐसी ही एप्लीकेशन जो कि आप यूज़ कर सकते हैं, उसे कहते हैं keypass, जहाँ पे आपको सिर्फ एक Username और पासवर्ड चाहिए बाकी पासवर्ड और Username को अनलॉक करने के लिए, जैसे कि 1password में मैंने बताया था। और दोस्तों, उससे आप ये भी कर सकते हैं कि वो सारे एनक्रिप्टेड डेटाबेस में स्टोर होते हैं। मतलब जैसा आपने Username या पासवर्ड बनाया है वो वैसा का वैसा स्टोर नहीं होता, उस डेटा को एनक्रिप्ट करके डेटाबेस में स्टोर करते हैं। प्लस एक की फाइल आप जनरेट कर सकते हैं। अगर आपको ऑनलाइन लगता है कि ये चीज़ सिक्योर नहीं है तो आप उस डेटा को अपने पेन ड्राइव में सेव भी कर सकते हैं। दोस्तों, keypass और 1password अच्छा ऑप्शन है आपके यूनिक Username और पासवर्ड को स्टोर करने के लिए। दोस्तों, जस्ट आप अगर आप सोचते हो कि मैं यहाँ पे क्यों अपना पासवर्ड और Username स्टोर करूँ, हो सकता है ये भी किसी दिन कॉम्प्रोमाइज़ हो सके, डेफिनेटली दोस्तों हो सकता है कॉम्प्रोमाइज़। तो दोस्तों आप एक काम कर सकते हैं कि आप एक एक्सेल शीट मेंटेन कर सकते हैं और उसमें सारे डेटा को स्टोर कर सकते हैं और उस डेटा को आप अपनी पेन ड्राइव में स्टोर करके रखें। तो जब भी आप कहीं पब्लिक डोमेन में किसी भी कंप्यूटर को एक्सेस करें तो उस पेन ड्राइव को इंसर्ट करके आप अपना अकाउंट अनलॉक कर सकते हैं। दूसरी बात दोस्तों, ये कभी मत अज्यूम करिए कि जितनी भी ऑनलाइन स्टोरेज सर्विसेज आप यूज़ कर रहे हैं वो आपके डेटा को सेफगार्ड कर रही हैं। दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दोस्तों जब भी आप कोई information ऑनलाइन अवेलेबल करवाते हैं वो पूरे नेटवर्क पे स्प्रेड होती है। डेफिनेटली ड्रॉपबॉक्स और गूगल ड्राइव ऐसी सर्विसेज हैं जो कि आपके डेटा को काफ़ी सिक्योर रखती हैं, बट क्या वो हंड्रेड परसेंट सिक्योर हैं? जी नहीं दोस्तों। तो दोस्तों इस बात का आपको बहुत ध्यान रखना है। तो अगर आप सेंसिटिव information ऑनलाइन अवेलेबल करवा रहे हैं तो ध्यान रखें कि उस information या उस फाइल को डेफिनेटली आप एनक्रिप्ट कर लें। तो दोस्तों उसके लिए आप एक सॉफ्टवेयर यूज़ कर सकते हैं, BoxCryptor. तो दोस्तों ये जो अभी आपकी फाइल है उसको एनक्रिप्ट कर देता है और उसके बाद में आप उसको अपलोड कर सकते हैं। तीसरी बात दोस्तों, हमेशा ध्यान रखें कि आप ऑनलाइन क्या शेयर कर रहे हैं, कौन सी information शेयर कर रहे हैं। दोस्तों कभी आपने सोचा है कि आप इतनी सारी वेबसाइट्स को विजिट करते हैं और हर website पे आपको एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म हमेशा अवेलेबल होता है, वहाँ पे आपकी information मांगी जाती है, आपका फ़ोन नंबर पूछा जाता है, आपका एड्रेस पूछा जाता है, लोकेलिटी पूछी जाती है और तरह तरह की information आपसे मांगी जाती है। हम लोग क्या करते हैं कि ब्लाइंडली वहाँ पे करेक्ट करेक्ट information दे देते हैं और फिर हमको ये नहीं पता होता कि वो फॉर्म का डेटा कहाँ पे यूज़ हो रहा है। कभी आपने ये सोचा है कि जो आप फॉर्म फिल कर रहे हैं उसका डेटा कहाँ कहाँ किस किस को अवेलेबल होता है? दोस्तों अगर वो बड़ी कंपनी है तो डेफिनेटली आप थोड़ा सा ट्रस्ट कर सकते हैं कि आपकी information सही जगह पे गई है और उसका मिसयूज़ नहीं होगा। बट तब क्या जब आप कोई ऐसी website विजिट कर रहे हो जो लगती तो ऑथेंटिक है कि हाँ बहुत ही बढ़िया website है, कुछ गलत नहीं हो सकता, बट क्या आपको पता है कि जो आप फॉर्म में information डालते हैं, जो अपना फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस, तरह तरह की information आप भरते हैं, वो तीसरी थर्ड पार्टी को जाता है, थर्ड कंपनी को जाता है, वो डेटा एनालाइज होता है कि किस तरीके से कंपनी की प्रोग्रेस होगी और किस तरीके से कंपनी में आगे काम होगा। और दोस्तों जब कोई कंपनी उस डेटा को थर्ड पार्टी को देती है तो थर्ड पार्टी उस डेटा का क्या करती है वो उनको भी नहीं पता होता। दोस्तों जब भी आप ऑनलाइन फॉर्म फिल करते हैं ये ज़रूरी नहीं है कि आपको सारी information करेक्ट फिल करनी है, आप गलत information भी फिल कर सकते हैं। ये बात ज़रूर है कि अगर वहाँ से वेरिफिकेशन ईमेल आ रहा है तो खाली आप जो ईमेल एड्रेस है उसको आप करेक्ट फिल कर दें और ताकि आप वेरीफाई करके लॉगिन कर पाएँ। बट अगर उस website में लॉगिन की रिक्वायरमेंट नहीं है तो आपको वहाँ पे सही information डालने की भी ज़रूरत नहीं है। आप वही information प्रोवाइड कर लिए जिससे कि वो कंपनी आपसे कांटेक्ट कर सके।
अगर आपके फ़ोन के थ्रू कांटेक्ट करना चाहते हैं वो लोग, तो आप फ़ोन की खाली information करेक्ट डालिए, बाकी information आपको करेक्ट डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो तो एक वेब फॉर्म है, उसको क्या पता कि आप क्या information, जो information डाल रहे हैं वो सही भी है या गलत है। तो दोस्तों इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। दोस्तों चौथी बात, कभी भी अपनी प्राइवेट information मत शेयर करिए। दोस्तों ये चीज़ पता सबको होती है पर करता कोई नहीं है। तो दोस्तों इस बात का बहुत ध्यान रखें कि अगर आप अ, किसी फोरम या किसी ब्लॉग या किसी पोस्ट पे अपना ईमेल एड्रेस दे रहे हैं या फिर अपना फ़ोन नंबर प्रोवाइड कर रहे हैं, इवन अगर आपने किसी फोरम में अपना यूज़र नेम दे दिया, तो दोस्तों कभी आपने सोचा है कि उसका क्या मिसयूज़ हो सकता है? दोस्तों उससे कोई जना आपके ईमेल आईडी पे एक अकाउंट रन कर सकता है, एक फेसबुक अकाउंट, twitter account, ऐसे अकाउंट रन कर सकता है। दोस्तों पांचवी और आखिरी बात, हमेशा लॉग आउट करें। दोस्तों ये आप तब करते हैं जब आप पब्लिक डोमेन में होते हैं या फिर किसी साइबर कैफ़े में आप काम कर रहे हैं, तो आप वहाँ से लॉग आउट करके और फिर एग्जिट करते हैं। बट तब क्या जब आप घर पर हों। तो दोस्तों घर पर भी अगर आप वाईफाई यूज़ कर रहे हैं, एक ऐसे नेटवर्क यूज़ कर रहे हैं जिससे पाँच छः डिवाइसेस कनेक्टेड हैं, तो दोस्तों हमेशा वहाँ से सेशन को एंड ज़रूर करें, हमेशा website से लॉग आउट करें, क्योंकि दोस्तों आपको क्या पता कि आपके वाईफाई राउटर को किसी ने hack कर रखा हो या फिर आपने कोई ऐसा सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर रखा हो जो कि सारी information को गैदर करके एक ईमेल के थ्रू या फिर किसी डेटाबेस के थ्रू भेज रहा हो कहीं पे। दोस्तों आए दिन हम लोग न्यूज़ में देखते रहते हैं कि किसी का ईमेल अकाउंट hack हो गया, कुछ information, सेंसिटिव information लीक हो गई। हम लोग देखते सब हैं बट हम लोग ध्यान नहीं रखते कि क्या ये हमारे साथ भी कभी हो सकता है। दोस्तों आपका वाईफाई राउटर भी hack हो सकता है, इस बात का भी ध्यान रखें। तो दोस्तों आप वाईफाई राउटर, अच्छा वाईफाई राउटर ख़रीदें और उसमें जो सॉफ्टवेयर आता है उसके साथ में वो ज़रूर इंस्टॉल करें और उसमें लिमिट लगाएं कि पाँच डिवाइसेस से ज़्यादा इस राउटर पे कनेक्ट ना हो। दोस्तों इन चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है कि आपको अपनी प्राइवेसी किस तरीके से प्रोटेक्ट करनी है। तो मेरा इस वीडियो को बनाने का मोटिव सिर्फ इतना सा था कि हम लोग देखते सब जगह हैं कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा, बट जब तक वो हमारे साथ नहीं होता है हम उस चीज़ को इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं। तो दोस्तों अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो डेफिनेटली जाके अपना अकाउंट सिक्योर करिए और अपने यूज़र नेम और पासवर्ड को भी चेंज करिए। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much for watching this video and I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए इस चैनल को। This is Anurag.